विश्वकब 2019 को शुरू हुए 14 दिन बीच चुके हैं और अभी फिलाल जिस मैच की सबसे ज्यादा चर्चा है वो है रमिवार को यानि की 16 जून को ब्रिटेन के मैंचेस्टर में होने वाले मैच की जिसमें आमने सामने होंगे भारत और पाकिस्तान अब पाकिस्तान और भारत के बीच की मैच को देखने के लिए तो हर कोई उतसाहित रहता ही है लेकिन भारत और पाकिस्तान विग्यापन एजिंसियां भी इसको लेकर कुछ ज्यादा ही उतसाहित हो गई है ऐसा कि दोनों ही देशों में भारत-पाकिस्तान मैच को लेकर विग्यापन तयार किये जा रहे हैं जुस पर स्टार टेनिस खिलाडी सानिया मिर्जा ने आपत्ती जताई है बुद्वार को दोनों मुलकों में बनाय जा रहे विग्यापनों को अजीब और शर्मिंदा करने वाला बताते हुए सानिया मिर्जा ने अपनी तीखी प्रतिक्रिया दी है सानिया ने ट्वीट किया बॉर्डर के दोनों तरफ ऐसे गंभीर विग्यापन सच में आप लोगों को मैच की मार्केटिंग करने की जरूरत नहीं है खास कर इस बकवास के साथ इस मैच की तरफ पहले से ही लोगों का काफी ध्यान है ये सिर्फ क्रिकेट है और अगर आपको लगता है कि इन सबसे ज्यादा है तो इसे हासिल करें सानिया मिर्जा का ये रेाक्शन उन विग्यापनों पर आया जिसमें पाकİस्तान ने अपनी घटिया मान सिकता का इस्तिमाल करते हुए अपने विग्यापन के जरिये विंग कमांडर अभिनंदन वर्धुमान का मज़ा खुडाया है विग्यापन में एक शक्स विंग कमांडर अभिनंदन का ओवर ओल लुक कॉपी किये हुए है और भारतिय टीम की जर्सी पहने हुए है और उसके हाथ में चाय का प्याला है जैसा कि जब अभिनंदन पाकिस्तान के कबजे में थे तब उनका चाय के साथ एक वीडियो जारी किया गया था इस विग्यापन में जितने भी मैच से जुड़े सवाल अभिनंदन का गेट अप लिए शक्स से पूछे जाते हैं उस पर वो कमांडर की तरह ही जवाब दे रहा है और फिर विग्यापन में जब उस शक्स को जाने के लिए कहा जाता है और वो कब लेकर जाने लगता है तो पीछे से उसे रोब कर कहा जाता है कि कब कहां लेकर जा रहे हो और यही पर ये विग्यापन खत्म हो जाता है लेकिन पाकिस्तान की बदनियत को जरूर दिखा देता है ये दिखा देता है कि भारत पाकिस्तान के तरफ कितना ही दोस्ती का हाथ क्यों न बढ़ा ले लेकिन पाकिस्तान अपनी नापाक हरकतों से बाज आने वालों में से नहीं है तभी तो कोई भी देश किसी भी देश के सैनिकों का कम से कम मजाख नहीं बनाता लेकिन पाकिस्तान तो उससे भी बास नहीं आया तो Air Force की विंग कमांडर अभिनंदन को ही भारत पाकिस्तान के मैच से जोड कर दिखा दिया जिससे साफ जहर है कि पाकिस्तान इस मैच को युद्ध के तौर पर देख रहा है वहीं इससे उलट खेल भावना से देखते हुए इसके जवाब में भारत ने पाकिस्तान और इंडिया के बीच के मैच को लेकर भी एक एड तयार किया है जिसमें दिखाया गया है कि मैच के मुकाबले में इंडिया पाकिस्तान का बाप है और क्योंकि इंडिया पाकिस्तान के मैच के दिन Father's Day भी है तो इस दिन को भी इस विग्यापन में दिखाया गया है कि इस Father's Day किसकी होगी जी, इंडिया या पाकिस्तान? यही वो विज्ञापन है जिनको लेकर सानिया मिर्जा को शर्मिंदी की महसूस हुई है और उन्होंने इस सब को अजीब करा दिया है बता दे कि ICC क्रिकेट विश्वकप में भारत और पाकिस्तान के बीच अब तक जितने भी मैच हुए है उन सब मैचों में पाकिस्तान को भारत के हाथों हार का ही सामना करना पड़ा है यानि कि आज तक दोनों देशों के बीच हुए विश्व कप में 6 वंडे मैच हुए है जबकि T20 वर्ल कप में 5 मैच हुए है लेकिन भारत से कभी न जीत पाने की टीस हमेशा से ही पाकिस्तान के मन में बनी रही है हलाएं कि अब देखना दिल्चोस्थ होगा कि पाकिस्तान और इंडिया के बीच सोला जून को हुने वाले मैच में जीत किसी होती है क्यूंकि मौका तो दोनों ही टीमों के पास है था दून की पास। चूंकि मौका तो ड्यून के अटिए प्रश्च चाहिए तो लूग नागि मौका तो दून की टीमों के अटीजू प्रेट अटन के लिए मैं अवारी फ़ीज तृट और आवक्राव भी इजया तृट वे में लिए में एक जए बिलादवार्वाज इंस भीडिया नीमिल फिले इसमे एक कि अवर हो रहाई नीम वहां तृट निए भी 22 yards and almost 17 years of international cricket on and off I have decided to move on thank you for taking the time out to be here and to support me cricket has given me everything I have and is the reason why I stand here today it was a love-hate relationship with the sport in retrospect I don't think I hated this game because the love I have for it today which will remain constant until the end of life I can't really explain in words what is that feeling this game taught me how to fight how to fall to dust myself off to get up again and move forward I have failed more times than I have succeeded but I never gave up and will never give up till my last breath and that's what crickets taught me I gave my blood and sweat to the game once once I got onto it especially when it came to representing my country since my childhood I always tried to fulfill my father's dream to play for India and win the World Cup and I I can say I was lucky to have achieved it I am thankful every day to the Almighty both my Guruji's late Sant Baba Ajit Singh Ji Sant Baba Ram Singh Ji and my mother and my father who guided me on the right path through this entire journey I am hoping that each day one of you who matter in my life are proud of what I have achieved on and off the field and to my true fans who have always supported me endlessly I can't thank you enough especially when the times were tough as I go back in times today my life has been like a rollercoaster ride winning the 2011 World Cup being man of the series for man of the match awards well was all like a dream which was followed by a harsh reality getting diagnosed of cancer it was like touching the sky and then falling down at light speed and hitting the ground hard as all this happened so quickly and that too when I was the peak of my career but in that moment everyone I knew to whom I mattered stood together for me my fans my friends my family thank you for both thank you for both my doctors Dr. Nitesh Rahudgi who took me for treatment to Dr. Lawrence Einhorn in US who also treated Lance Armstrong this brings to my next focus in life which is to help cancer patients through my foundation UECAN at UECAN we spread awareness about cancer and help the underprivileged by conducting screening camps funding their treatments and sponsoring education to the underprivileged cancer kids we have also started our own merchandising arm YWC for the foundation to help generate funds for the cause I really want to make a difference to society by setting examples through my inspiring story on a lighter note I would say I am extremely lucky to play 400 plus games for India I would have not imagined doing this when I started my career as a cricketer through this journey some the other matches that remain in my memory was a 2002 natvis final my first S100 in Lahore in 2004 the 2007 test series in England of course the 6-6s at the 2007 T20 World Cup and then the most memorable was the 2011 World Cup finals and then probably the worst day in my career was the 2014 T20 World Cup finals against Sri Lanka when I scored 11 or 21 balls it was so shattering that I felt my career was over and I was written off by everyone to an extent that made me feel at times that it was all over then I took a bit of time and that's when I realized why I play cricket it's because I love the game so I went so I went back to basics and scored heavily in domestic cricket and about a year and a half later I made my comeback in T20 for India where I hit a 6 and a 4 of the last over against Australia in Sydney and suddenly all the belief came right back I was still in and out of the team while I was still in our team while after scoring almost 700 runs in five games in domestic cricket I finally made my comeback in one day cricket after three years in cut up on 18 January against England in 2017 I recorded my highest one score of 150 in 127 balls when everybody said it was impossible trust me I have never stopped believing in myself no matter what the world said believe in yourself because it believe in yourself because if you put your heart and soul into it you can achieve the impossible cricket has given me some great friends and seniors I started my career under Saurav Ganguly's captaincy and got an opportunity to play with my idol the great Sachin Tendulkar and other legends like Anil Kumble, VVS Lakshman, Rahul Dravet and Javagal Srinath. My close friends who I grew up with playing for India who also went on to becoming great match winners for the country such as Zach, Gauti, Veeru, Ashu and Bhaju. I made some great friends and not such great friends playing for so many years. This is the same match that created history and went on to win the World Cup under the great captaincy of MS Dhoni and and exceptional coaching of Gary Kirsten. Probably the best international coach I played under. I would like to thank the selectors and Saurav Ganguly who picked me and gave me an opportunity to play for India in 2000. Selectors such as Mr. Chandu Bode, TA Shekhar and others. I would also like to thank all my sports staff who made it possible for my body to last this long. Especially Nitil Patel and Ashish Kaushik. I would also like to thank national team coaches, various IPL team owners and staff, ground staff and anyone and everyone who helped me focus on cricket by taking care of the other things around it. I played with some great teams like Pakistan, winning and losing in 2004, 2006 and 2007 with Australia, losing to them in 2003 World Cup Finals and beating them in 2007 World Cup T27 Finals and again beating them in 2011 quarter finals of the World Cup. These were some epic battles and I always cherish these memories for the rest of my life. The adrenaline rush, playing for India, singing the national anthem before each game, touching the Indian flag, stopping every run for the team or scoring every run for the team was a complete different high. To be a part of history that was made after 28 years, I mean honestly, what more could I ask for? Last and most importantly, I would like to thank my family, my mother who is present here today, my loving mother who has been a pillar of strength and I feel has given me birth twice. Till Wähums Tillzähne